दोस्तो आज की वीडियो में मैं दो मीटर लाया हूँ दिखिए यह एनलोग मीटर है जो कि सुई वाला है और यह डिजिटल मीटर है जो कि डिजिट में सो करता है और यह इसका सुई से हम लोग कलकुलेशन करते हैं तो आज मैं यह दोनों में कंपोनेंट चेक करूँगा मैं यह कंपोनेंट लाया हूँ एक है डायोट एक ट्रांजिस्टर चेक बैटरी यह दोनों मीटर से चेक करेंगे इतना ही मैं आपको अन्दाजा लग जाएगा कोई कोई वीवर ऐसे है डेवर्ट के बारे में उनको पता नहीं है कि पलस कौन सा है और माइनस कौन सा है और वो क्या करते हैं कि ऐसा कमेंट मतलब बत्तमीजी वाला कमेंट करते हैं कि तुम्हें पता नहीं है कुछ गलत बताते हो ऐसे क्यों बताते हो ऐसे वैसे अब उनको यह पता नहीं कि उन्हीं को खुद पता नहीं और वो ऐसे कमेंट कर रहे हैं अगर हमने कोई गलत जनकारी दी है तो आप जानते हैं तो उसको शेयर करईए बहुत अच्छी बात है आपका स्वागत है मैं बहुत अच्छा मानता हूं अगर मेरे से कोई चीज गलत जनकारी सेयर हो जाती है आप लोग उसको शाई करते हो तो मैं बहुत अच्छा मानता हूँ कि हाँ ये चीज है लेकिन जो मैं शाई बता रहा हूँ उसको बत्तजमीजी से कमेंट करते हैं तो ये गलत बात है तो पहले आप अच्छे तरीके से उस चीज को जनकारी लीजिए अगर मेरा इंफोमेशन गलत है तो हमें कमेंट कर सकते हैं आप तो दिखिए जहां पर डैवर्ड है और ट्रंजिस्टर है ये बैटरी है दुनों से मैं चेक करके पताऊंगा बहुत से दोस्त कंफ्यूज है और वो क्यों कंफ्यूज है उसका कारण हमें जहां तक लगता है कि ये मल्टी मीटर है कई लोग इस मल्टी मीटर से सिखे हुए है कई लोग इस मल्टी मीटर से सिखे हुए जादा तर जो पहले का सिखे हुए है वो इस multimeter से सिख्के हुए हैं मैंने भी शुरू शुरू में जब इस line में आया था तो ये analog meter ही use किया था उसके बाद ये digital multimeter ही use करा मुझे जहां तक लगता है कि confusion अगर है तो शायद ये multimeter ही है इस दोनों multimeter से मैं ये 2-3 चीज़ में चेक करूँगा इसी से आपको अंताचा लग जाएगा अब देखिए जहां पर ये meter है इसके probe को लगाना पड़ता है देखिए जहां पर देखिए यहां minus common जहां पर black wire लगाया जाता है जहां पर देखिए जहां पर भी लिखा हुआ है प्लस यहां plus लिखा हुआ है प्लस रेट जहां दोनों सही फैर लगा हुआ है इसमें भी वैसे ही है देखिए यहां जो है इसको मैं निकाल देता हूं देखिए जहां पर कॉमन लगाया जाता है जो कि ब्लैक यहां भी ओम्स एम यहां पर टेट यह भी सही है अब यह दोनों मल्टिमीटर के लिट को मैंने सबसे पहले मैं इस बैटरी को चेक करूँगा अब देखिए यहां पे यह ओन अफ नहीं होता सीधा यह चलाएंगे चालू हो जाता है यह प्रॉब जो है वह एनलोग मीटर का है देखिए यहां पर रख दिया यह जो प्रॉब है वह डिजिटल मल्टी मीटर का है इसको मैं अ देखिए यहां बीप की साउंड आ रही है अब यह दोनों प्रॉब को मैंने रखा अब मैं शूई वाले मल्टी मीटर से इस बैटरी का वोल्टेज चेक करूँगा वोल्टेज चेक करने के लिए 12 वोल्ट की बैटरी है तो हमें 50 के टीसी रेंज में इस मल्टी मीटर को सेल खुरत कर लेता हूं जहां 50 वोल्ट में मैंने सेलेक्ट कर लिया अब इस बैटरी रेटरी को चेक करेंगे अधिस ब्लगाएंगे अब देखिए जहां पर बैटरी क्या सोग कर रहा है कि यहां पर देखिए जब हम 50 की रेंज में लगाते हैं तो यह बीच वाले को काउट कर करेंगे अगर हम 20 के रेंज में लगाएंगे यहां नीचे वाले को काउंट करेंगे अगर 10 के रेंज में लगाएंगे तो सबसे उपर 10 है वहां उस वाले को काउंट करेंगे इस तरीके से यह मल्टी मीटर का कैलकुलेशन है आज मैं चलाना नहीं बता रहूं शिर्फ मैं यह VWRT चेक करना है तो 50 के range में लगाया तो यहां से हम 50 के range में चलेंगे तो यहां 10 है यहां 20 है यहां 30 है 40 है यहां से यह छोटा वाला 1 है 2 है 3 है 4 है और यह एक बड़ा दिख रहा है यहां पर यह 5 है फिर यहाँ 6, 7, 8, 9 और यह बरावला 10 तो इस तरीके से इसका आगे तक कल्कुलेशन होता है अब देखिए यहाँ पर जैसे मैं चेक किया यहाँ पर क्या बता रहा है कि यह 10 है और 10 से 1, 2, 3 यानि कि 3 पर जा रहा है आप लोग को दिख रहा होगा यानि कि 13 वोल्ट इस बैटरी को बता रहा है यह चार्ज है बैटरी 13 वोल्ट इसमें शो कर रहा है अब मैं इसी बैटरी को डिजीटल मल्टी मीटर पर चेक करके दिखाता हूँ आपको यह रहा हमारा डिजीटल मल्टी मीटर जहां पे बीप की रेंज में select है इसको मैं यहां 20 की रेंज में select करूँगा इसमें 12V की बैटरी चेक करना है इस मीटर में मैंने 50 का रेंज इसलिए select किया कि यहां पे 10 के बाद एकी बार 50 का रेंज है इसमें 10 का नहीं है एकी बार 20 का है तो 12 volt की बैटरी चेक करना है तो 20 के range में select कर लेंगे यहाँ पर देखिए 20 के range में select कर लिया अब इस बैटरी को check करेंगे बैटरी के positive पे rate pro लगाएंगे negative पे black pro अब वहाँ पर देखिए यहाँ digit में बता रहा है तो 12.75 यानि कि 12 volt की बैटरी है तो यह डिजित में Eccurate बताया लेकिन यहां पे 75 जो है उसको पूरा 13 बता दे रहा है तो यह थोड़ा फडक होता है यह Eccurate बताता है डिजित में यह analog में बताता है इतना अंतर होता है अब यहां पे सब कुछ ठीक है अब देखे जहां आप मैं इस टैवड को चेक करता हूँ, अब देखिए इसमें क्या है कि कोई निशान नहीं है, मिट गया है, इसको हटा देते हैं, दूसरा टैवड लेते हैं, देखिए, इसमें निशान है, अब ये निशान जो होता है, ये पट्टी वाला साइड माइनस है, और बीना पट् पहले मैं ये सुई वाले से इस डैवड को चेक करता हूँ, तो देखिए, यहाँ पर रेंज को बदलना पड़ेगा, तो इसको मैं HFE वाले रेंज में लाएंगे, तो देखिए, इसको मैं HFE वाले रेंज में सेट कर लेता हूँ, देखिए, यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर ल देखिये पीछे जा रहाज है तो एक आगर यह आगे पीछे है जैसे के आपको चाहिए पर टरच किया द्युर्भी कहीं करेंगा तो इससको एक्जेस्ट करना बता रहें देख्या जहाँ यह 0 पर रहना चाहिए यह accurate हो गया तो यह adjustment है यह सुई को adjust करने के लिए volume दिया होता है यहां पर सही हो गया तो यहां पर आपको touch किये रहना है तब उसको adjust करना है देखिए अब यहां पर मैं सबसे पहले diode को check करूँगा तो देखिए यहां पर मैं यह पट्टी वाले side पर रेड लगाता हूं बीना पर पट्टी वाले पर ब्लेक लगाता हूं अब यहां पर देखिए यह multimeter सो कर रहा है ठीक है तो यह में रखा है बीना पर इंधे ब्लेक पर रखा यह पकि तो यह बता रहा है लेकिन यहीं पर digital multimeter में क्या होगा कि अलड़ा होता यह उसमें पर्टी वाले साइड में ब्लेक पूरब रखना पढ़ेगा और बीना पर्टी रही letter प्रूर्द अत्यान करणा पिकिये हैध अब continuity पे ला दिया यहाँ diode का symbol भी बना हुआ है देखिए अब यहाँ पे मैं देखिए यह diode है अब यहाँ पे सुई वाला multimeter में मैंने rate pro पट्टी वाले side पे रखा था और बीना पट्टी वाले side पे black pro रखा था अब वैसे ही check करते हैं देखिए वहाँ पे कुछ नहीं show कर रहा है अब यहाँ पे क्या करेंगे कि पट्टी वाले side पे black pro रखेंगे बिना पट्टी वाले side पे rate pro अब यहाँ multimeter में देखिए continuity show कर रहा है अब यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं कि जो भाई इस meter को यूज करते होंगे वो कहेंगे कि यह पट्टी वाला plus है क्योंकि उनका multimeter यह पट्टी वाले side को plus बता रहा है लेकिन जो भाई digital यूज करते होंगे उनको यह बिना पट्टी वाला side plus बता रहा है जैसे कि यह अभी बता रहा है देखिए यह digital multimeter से हम चेक कर रहे हैं अब यहां पर यही confusion है कि जो लोग यह meter यूज कर रहे हैं उनको यह प्लस उल्टा बता रहा है तो यह multimeter क्या है कि उल्टा बताता है ısı को वोग नए देखा अभी मैं ट्रंजिस्टर है आप लोग ने देखा अभे मैं ट्रंजिस्टर भी आपको चेक करके दिखाता हूं यह 548 सब को पता है यह यह सोई ओला है ट्रांजिस्टर है आप लोग से भी जानते हैं यह NPN ट्रांजिस्टर है सब को पता है यहां पर मैं सुई वाले से इसको चेक करूंगा देखिए यह सुई वाला है प्रो अब यहां पर बीच वाला इसका बेस होता है यह बहुत इस लिए यहां पर रखा पैस पर यहां पर कंटि に नहीं बताया यह इस समेंटर से जहां पर क्या कहेंगे कि यह PNP transistor है यानि कि दो terminal ये भी P है ये भी P है और ये बीच वाला negative है तो N है यानि कि PNP तो ये meter से जो आप भाई चेक करेंगे वो इनको इसको PNP कहेंगे लेकिन ये सही में NPN transistor है अब digital multimeter से मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ अब यहाँ पर digital multimeter से चेक करेंगे तो पहले black ब्रो से इसको चेक करेंगे तो ये नहीं बता रहा है देखिए नहीं बता रहा है लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि ये red से बताएगा देखिए continuity show कर रहा है digital multimeter में ध्यान दीचिए अब यहाँ लाइब देखिए continuity शो कर रहा है तो अब क्या है कि यह एन यह पी रेड़ प्रो है तो एन पी एन-पी-एन सही ट्रंजिस्टर है सभी को पता है तो यह डिजिटल वाला है जो सारे आप लोग को आज दूर हो मैंने दोनों मल्टी मीटर से प्रोपर आपको चेक करके हड़ चीज दिखाया कि यहां पर बैट्टिरी दोनों मीटर सही बता रहा है ठीक है लेकिन यहीं पर डायोड और टांजिस्टर यह सुई वाला उल्टा बता रहा है यह डिजिटल जो है मल् आप लोग को यह वीडियो समझ में आया होगा कंफ्यूजन दूर हो क्या होगा फिर भी कोई सवाल या सुझाओ हो तो कमेंट जरूर करिएगा चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा विल घंटी को जरूर दबा लेचेगा ताकि ऐसे वीडियो आप लोग को आगे भी देखने को मिलता रहे तो मिलते हैं ऐसे नेक्स वीडियो में जय हिंद जय भारत थैंक यू